आज के इस वीडियो में आप मार्स के सोल्स 73, 72 और 69 के 10 अमेजिंग इमेजिस को देख पाएंगे जो नासा के मार्स परस्वियरेंस रोवर के द्वारा कैप्चरड की गई हैं तो आईए देखे फ्रेंड यह इमेजिस सोल्स 72 को मार्स परस्वियरेंस रोवर के ओन बोर्ड लेफ्ट नेविगेशन कैमरा से कैप्चरड किया गया है फ्रेंड नेविगेशन कैमरा रोवर के उपर लगा होता है इस इमेज में आप जेजरो क्रेटर से के राउंड डिप एरिये को देख पा रहे हैं फ्रेंड यह इमेज सोल्स 73 को रोवर के हैजकेम कैमरे से कैप्चरड किया गया है फ्रेंड इस इमेज में ऐसा नहीं लग रहा है जैसे वोलकेनों ने हिल ब्रेक कर दिया हो और उसके मेटेरियल यहाँ वहाँ बिखर गए हूँ फ्रेंड यह इमेज सोल्स 73 को मास पस्वेरेंस रोवर के फ्रेंट राइजकेम कैमरे से कैप्चरड किया गया है इस इमेज में रोक्स और सेंडी को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ करोणों वर्स पहले वाटर रहा होगा फ्रेंड यह इमेज सोल्स 72 को रोवर द्वारा अपने राइट मस्ट केम जैड कैमरे से कैप्चरड किया गया है फ्रेंड इस इमेज में ऐसा लग रहा है जैसे रोक्स और हिल के एरिये को दिखाया गया हो फ्रेंड यही इमेज सोल्स 73 को मार्स परस्वेरेंस रोवर के बैक हैजकेम कैमरे से कैप्चरड की गया है इस इमेज में ऐसा नहीं लग रहा है जैसे इमेज संडी स्टूप जैसा हो फ्रेंड यहीं इमेज सोल सेवन्टी थ्री को मार्स पस्वेरेंस रोवर के फ्रन्ट राइट हैजकेम कैमरे से कैप्चरड किया गया है फ्रेंड इस रोवर में 25th कैमराज माइक ड्रिल और एक लेजर लाइट लगी हुई है फ्रेंड यहां का नाइट व्यू अर्थ के नाइट व्यू जैसा लग रहा है फ्रेंड यहीं में 169 को मार्स पस्वेरेंस रोवर के लेफ्ट मस्ट कैम जैट कैमरे से कैप्चरड की गई है फ्रेंड मस्ट कैम जैट कैमरा रोवर के उपर लगा हुआ है इस इमेज में सैंडी और रॉक्स को देखकर ऐसा लगता है जैसे यह तिले जैसा प्रतीक हो रहा है फ्रेंड यहीं में 1673 को रोवर के हैज केम कैमरे से कैप्चरड किया गया है इस इमेज में ऐसा लग रहा है जैसे यह होरीबल सेडो हो